दोस्तों, आपके घर के आसपास में आपने देखे होंगे जो street light होती है वो ऑटोमेटिकली चालू हो जाता है। मतलब कि जैसे ही शाम होती है ऑटोमेटिकली हमारा जो street light है वो चालू हो जाता है और उजाला होते ही, मतलब कि सुबह होते ही ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। तो जो हमारा street light होती है उसको चालू और बंद करने का काम इस प्रकार का एक timer करता है। तो किस प्रकार से हम इस वाले timer का पूरा कनेक्शन करेंगे, चलिए इस वीडियो के माध्यम से पूरा डिटेल से समझ लेते हैं। दोस्तों, आपके पास में कोई भी timer हो, उस timer को ऑपरेट करवाने के लिए फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना ही पड़ेगा। बस आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना होता है कि जो timer है उसका कनेक्शन करने के लिए कौन से टर्मिनल पे फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे जो diagram है, इस diagram में बताया गया है कि जो सात नंबर का टर्मिनल है और जो आठ नंबर का टर्मिनल है, ये टर्मिनल होता है मोटर के लिए। मतलब कि इस वाले timer के अंदर में एक मोटर लगा हुआ है, उस मोटर को पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा इस वाले timer को ऑपरेट करवाने के लिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जो हमारा एमसीबी है, इस एमसीबी का जो फेस वाला टर्मिनल होगा उस वाले टर्मिनल के साथ एक वायर को हम कनेक्ट कर देंगे। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लेके जाएंगे और timer का जो सात नंबर का टर्मिनल है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे सेवन नंबर का टर्मिनल है, तो इस वाले टर्मिनल के साथ इस वाले वायर को हम कनेक्ट कर देंगे। अब इसी एमसीबी के न्यूट्रल टर्मिनल से एक वायर को लेके जाएंगे और timer का जो आठ नंबर का टर्मिनल है, सात नंबर के टर्मिनल के नीचे में आठ नंबर का टर्मिनल है, तो इस टर्मिनल के साथ में हम न्यूट्रल पावर सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे। अब इतना कनेक्शन करने के बाद यदि मैं एमसीबी को चालू कर दूं तो मेरा जो timer है, इस timer को पावर सप्लाई मिल जाएगा और timer हमारा वर्क करना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि आप यहाँ पे सुन सकते हो, timer से खटखट का आवाज़ आना स्टार्ट हो चुका है। अब ये जो timer है, इस timer के जरिए हम चाहें तो हमारा जो लैंप है उस लैंप को हम डायरेक्टली चालू बंद कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो आपका जो Contactor है इस Contactor को भी इस वाले timer के जरिए चालू बंद कर सकते हो। केवल आपको यहाँ पे यह ध्यान रखना होता है कि यदि आपके पास में छोटा सा लोड है, जैसे कि एक बल्ब है, दो बल्ब है, उसको यदि चालू बंद करना है तो इस कंडीशन में डायरेक्टली आप कनेक्शन कर दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन यदि आपके पास में ज़्यादा लोड है, जैसे कि आपके पास में पंद्रह बीस लाइटें हैं, उनको चालू बंद करना है, तो इस कंडीशन में इस प्रकार का जो Contactor आती है उसको कनेक्ट कर दीजिए और Contactor के जरिए आपका जो लोड है, मतलब कि street light है, उसको चालू बंद करिए। तो मैं जो आपको अभी के टाइम पे कनेक्शन एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, उस कनेक्शन में इस वाले Contactor को हम चालू बंद करेंगे। तो Contactor को चालू बंद करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमारा timer है, इस timer का जो कॉमन टर्मिनल है उसको फाइंड आउट करना होगा। इस timer का कॉमन टर्मिनल होता है दो नंबर का टर्मिनल, एनओ होता है एक नंबर का टर्मिनल और एनसी होता है तीन नंबर का टर्मिनल। तो ये जो यहाँ पे तीनों कॉन्टैक्ट है, इन तीनों कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करते हुए हमारे Contactor का कनेक्शन हम करेंगे। तो इस timer का कॉमन टर्मिनल दो नंबर का टर्मिनल है, तो इस टर्मिनल पे हमें पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा लूप का इस्तेमाल करूंगा। इस वाले लूप को क्या करता हूँ कि यहाँ पे जो दो नंबर का टर्मिनल है इसके साथ कनेक्ट कर देता हूँ।
और इसका जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके यहाँ पे जो सात नंबर का टर्मिनल है इस वाले टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। अब इस वाले timer का जो एनओ कॉन्टैक्ट है और जो एनसी कॉन्टैक्ट है, इन दोनों में से एक कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करते हुए Contactor को चालू बंद करने के लिए कनेक्शन करूंगा। तो किसी भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस का कनेक्शन करने के लिए मोस्टली हम timer का जो एनओ कॉन्टैक्ट होती है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो वायर है इस वायर को ले जाके मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो एक नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ। अब इसको कनेक्ट करने के बाद इसका जो दूसरा सिरा है इसको हम लेके आएंगे और जो हमारा Contactor है इस Contactor का जो ए वन टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ इस वाले वायर को हम कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो Contactor है इस Contactor को भी हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होता है। तो मैं यहाँ पे एक ब्लैक वायर का इस्तेमाल करता हूँ। इस वायर को ले जाके यहाँ पे जो आठ नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ। मतलब कि न्यूट्रल पावर सप्लाई के साथ इसको लूप कर दिया और इसको ले जाके Contactor का जो यहाँ पे ए टू टर्मिनल है इस वाले टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। तो इस वाले Contactor को चालू बंद करने के लिए पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हमें केवल क्या करना है कि जो हमारा Street light है, मतलब कि जो हमारा लैंप है उसको चालू बंद करने के लिए इस वाले Contactor का जो पावर टर्मिनल है उसके साथ इसका कनेक्शन करना है। कनेक्शन करने के लिए मैं क्या करता हूँ कि ये जो लैंप है इस लैंप का जो फेज सप्लाई वाली वायर और न्यूट्रल पावर सप्लाई वाली जो वायर है इसको ले जाके Contactor के पावर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। और Contactor को इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए ये जो वायर है इस वायर को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। आपको यदि थ्री फेज का पावर सप्लाई इस्तेमाल करना है कनेक्शन करने के लिए तो थ्री फेज का पावर सप्लाई यहाँ पे कनेक्ट करिए और थ्री फेज का जो लोड होगा, जैसे कि आपका Street light जो होगी वो थ्री फेज का है, तो उन सभी को लाके यहाँ पे कनेक्ट करना है। यदि आपके पास में सिंगल फेज का पावर सप्लाई है तो इसके लिए सिंगल फेज का पावर सप्लाई का कनेक्शन इसी प्रकार से कर दीजिएगा जिस प्रकार से मैंने यहाँ पे आपको पूरा शो किया हूँ। अब ये जो timer है इस timer के जरिए यदि हमें लैंप को चालू बंद करना है तो इसके लिए हमें इस timer में प्रोग्रामिंग करना होगा। प्रोग्रामिंग करने के लिए सबसे पहले क्या करिए, यहाँ पे जो ये वाला नॉब है इस नॉब को मैनुअल पोजीशन पे सेलेक्ट कर दीजिए, मतलब कि प्रोग्रामिंग मोड में इसको सेलेक्ट कर दीजिए। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है कि आपका जो timer है इस timer में टाइम को प्रोग्राम करना है। जैसे कि आप देख सकते हो अभी के टाइम पे ग्यारह बज के चौवालीस मिनट हो चुका है, तो हम यहाँ पे इस वाले timer में सेम टाइम सेट करेंगे। टाइम को सेट करने के लिए हमें सिंपली क्या करना होगा, ये जो नॉब है इस नॉब को रोटेट करके यहाँ पे जो टाइम लिखा हुआ है इसका सिलेक्शन करना होगा। ग्यारह बजे का टाइम सेलेक्ट करना है तो मैं इसको रोटेट करता हूँ और यहाँ पे ग्यारह बजे का टाइम सेट कर देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ग्यारह लिखा हुआ है इसके सामने एरो आ चुका है, मतलब कि ग्यारह बजे का टाइम हमने सेट कर दिए। अब इसके बाद में हमें मिनट को सेट करना है। मिनट अभी हो रहा है चौवालीस, तो चौवालीस सेट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके अंदर में जो यहाँ पे टाइम लिखा हुआ है इस टाइम को इस एरो के सामने लेके आएंगे। तो मैं इसको रोटेट करता हूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट का टाइम सेट हो चुका है। टाइम को प्रोग्राम करने के बाद अब यहाँ पे हमें ये प्रोग्राम करना है कि जो हमारा street light है उसको हमें कब चालू करना है, कब बंद करना है। मोस्टली कंडीशन में हम रात को ही street light को चालू करते हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो यहाँ पे ये वाला नॉब है इन सभी नॉब का इस्तेमाल करते हुए प्रोग्रामिंग कर देंगे। ये जो यहाँ पे नॉब है इस नॉब को पीछे की साइड स्लाइड करेंगे या फिर आगे की तरफ कर देंगे, जिससे कि हमारा जो टाइम है उसका प्रोग्रामिंग हो जाए। अभी के टाइम पे मान लेते हैं कि जो हमारा street light है वो सुबह के सात बजे ऑफ हो जाना चाहिए। तो सुबह के सात बजे ऑफ करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो टाइम लिखा हुआ है सेवन, इसके सामने जो नॉब है उसको हम बाहर की तरफ कर देंगे। यहाँ पे मैंने बाहर कर दिया। अब जितने बजे तक इसको ऑफ रखना है उतना टाइम तक मैं यहाँ पे जो नॉब है उसको मैं पीछे की तरफ कर दूंगा। मैं यहाँ पे टाइम सेट करता हूँ बारह बजे तक, मतलब कि सात बजे से लेके बारह बजे तक मेरा जो street light है वो ऑफ कंडीशन में रहेगा। फिर यहाँ पे बारह बजे से लेके शाम के पाँच बजे तक light चालू रहेगा, फिर बंद हो जाएगी। तो यहाँ पे जो नॉब है इस नॉब को यदि मैं पीछे की तरफ रखूंगा तो इसका मतलब ये है कि ऑफ टाइम हमने सेट कर दिए, और इस वाले नॉब को यदि हम सामने की तरफ रखेंगे तो इसका मतलब ये है कि हमने ऑन टाइम का प्रोग्रामिंग कर दिए। प्रोग्रामिंग करने के बाद यहाँ पे जो ये वाला नॉब है इसको हम इस तरफ कर देंगे, जिससे कि हमारा जो timer है वो timer ऑटो मोड में आ जाए। ऑटो मोड में करने के बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा एमसीबी है इसको ऑन कर देंगे। एमसीबी को ऑन करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे लैंप अभी के टाइम पे ऑफ कंडीशन में है। अब यहाँ पे यदि मैं इस वाले नॉब को रोटेट करूं तो आप देखोगे यहाँ पे मेरा जो लैंप है वो चालू हो गया, मतलब कि ऑन टाइम जो मैंने सेट किया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे light चालू हो गया। इसके बाद यदि हमारा जो timer है इस timer में टाइम जो है वो टाइम यदि सुबह का सात हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पे हमने सुबह के सात बजे ऑफ टाइम का टाइम सेट किया तो सुबह के सात बजे हमारा जो street light है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। फिलहाल के टाइम पे मैं यहाँ पे मैनुअली इसको ऑपरेट करवा रहा हूँ, लेकिन आपका जो street light है उसको यदि आप कनेक्शन कर दोगे तो ऑटोमेटिकली ये धीरे धीरे रोटेट होता रहेगा टाइम के अकॉर्डिंग, और टाइम के अकॉर्डिंग ही हमारा जो street light है उसको बंद भी करेगा और चालू भी करेगा। तो दोस्तों किस प्रकार से timer का कनेक्शन करेंगे ये आपने सीख लिए। यदि आपको अभी भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करिए, कमेंट करके मुझसे पूछ लीजिए, जो भी आपका डाउट होगा उस डाउट का सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड कर दूंगा। इसके अलावा ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए और इस वीडियो को यदि अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।